क्या आपने कभी सोचा है आखिर कैसे इंजीनियर्स नदियों और समुदर के उपर ब्रिज को बना देते हैं तो चलो आज यही जान लेते हैं सबसे पहले तो ब्रिज बनाने का काम दो साइड पर होता है पहला ओफ साइड और दूसरा ओन साइड ओफ साइड पर हमेशा ब्रिज के प्रीका स्लाप्स को तयार करते हैं और उन साइड पर समुदर के नीचे बेस को बनाया जाता है बेस को बनाने के लिए काफ़ दम का यूज करते हैं यह एक मैडल का बहुत बड़ा ड्रम टाइप होता है कैफ़र डम को क्रेन की मदद से पानी के अंदर फिट करते हैं और जब इसके अंदर की मिट्टी दिखाई देने लगती है तब पानी को बाहर निकाल कर इसके अंदर का काम शुरू हो जाता है उसके बाद cement, concrete और bars के बने pillars तयार करते हैं और offside पर जो preka slabs बने थे उनको pillars के उपर set कर देते हैं उसके बाद छोटे मोटे finishing touch देने के बाद तयार हो जाता है bridge